नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आज का loverashifal। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi। एक नए दिन की शुरुआत और यह शुरुआत प्रेम की शुरुआत है। आपके जीवन में प्रेम शब्द मायने रखता होगा, किसके जीवन में नहीं रखता है? हर किसी के जीवन में प्रेम मायने रखता है। और जब आप प्रेम पाश में बंधते हैं तो आप हमेशा एक आंतरिक प्रसन्नता प्राप्त करते हैं। बस शर्त एक है कि प्रेम दोनों तरफ जागृत अवस्था में हो, और उसी प्रेम को जागृत करता है हमारा lovetip, जो हम बहुत वर्षों से देते आ रहे हैं। आज भी देंगे आपको 29 मई का, लेकिन पहले जान लेते हैं आज धनिष्ठा नक्षत्र में, मंगल के नक्षत्र में चंद्रमा प्रवेश करके लव लाइफ में क्या करने वाला, आइए जानते हैं। मेष राशि, अचानक से विवाद गहरा हो सकता है। वृषभ राशि, नजदीक आने के अवसर बढ़ेंगे। मिथुन राशि, चंचलता घातक रहेगी। कर्क राशि, कुछ बेहतर की उम्मीद कर सकते हैं। सिंह राशि, आज कुछ होगा जो आप दोनों के रिश्ते के लिए शुभ होगा। कन्या राशि, दो राहे पर रहेंगे, निर्णय ले पाने में मुश्किल आएगी। तुला राशि, चीजें चिंतनीय हैं, आज जल्दीबाजी न करिएगा रिश्ते में। वृश्चिक राशि, करीब आने के कई अवसर प्राप्त होंगे। धनु राशि, विवाह की चर्चा के लिए दिन उत्तम है। मकर राशि, मन प्रसन्न रहेगा, कोई नया प्राप्त हो सकता है। कुंभ राशि, विवाद गहरे होने की संभावना है। मीन राशि, एक दूसरे को समझने के प्रयास सार्थक होंगे। उपाय क्या करना चाहिए आज? प्रयोग के तौर पर धनिष्ठा नक्षत्र मंगल का अनामिका उंगली में सिंदूर लगा लीजिए और नाभि को छूकर 3 बार अपने पति या पत्नी, प्रेमी या प्रेमिका का नाम लीजिए। ये तो रहा lovetip 29 तारीख का। अब आइए जान लेते हैं आज का स्पेशल खास 3 लकी राशियों के नाम। नंबर 3 पर आज की लकी राशि है वृश्चिक राशि, 2 नंबर पर मीन राशि और टॉप पे आज की लकी राशि है कर्क राशि। आप तीनों को आज का दिन मुबारक हो। सावधान होने वालों में 1 नंबर पर मिथुन, 2 नंबर पर सिंह और 3 नंबर पे तुला। आप तीनों को आज सावधान रहना है, कुछ दिक्कतें परेशानियां बढ़ सकती हैं। तो आज के इस अंक में इतना ही। अपना ख्याल रखें, हमें अनुमति दीजिएगा। हंसते रहें, मुस्कुराते, खिलखिलाते रहें। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों की कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।